समस्तिपूर में बीते 11 फरवरी को मुस्री घराडी थाना छेतर के फटेपूर बाला में संजी कुमार नामक व्यक्ति की हत्याकर लास को एक पोखर में फैक दिया गया था इस हत्या को पांच दिन वीते जाने के बाद भी पुलीस अपरादियों के गिरफतारी करने में आसफल साबित हो रही है इसी को लेकर भारी शंख्या में आकरोसित ग्रामिनों ने मुस्री घराडी एनेच 28 को जाम कर पुलीस प्रसासन के खिलाब जम के नारे बाजी कर रही है और पुलीस की नाकामी पर तरह तरह के सवाल खड़ा कर रही है जाम कर रही कुछ लोगों का कहना है कि अगर पुलीस जल्द हत्यारों की गिरफतारी नहीं करती है तो हम लोग सरक जाम कर ऐसे ही नारे बाजी करते रहेंगे और जाम अस्थल पर ही आत्म हत्या कर लेंगे अब देखने बाली बात या होगी कि पुलीस इस हत्या में सामिल नामजद अपरादियों की कब तक गिरफतारी करती है जाम लग जाने के कारण NH 28 पर वाहनों की लंबी कतार लग गई और रहागीरों को काफी मुस्किलों का सामना करना पर रहा है बियन पे निवज के लिए समस्तिपूर से समवाद दाता दिव्यान सुराय किरपो सरी सदा मिले तो हम लोग यहीं पर राके अपना जरूरार खा के पराम दे देंगे किन की हत्या हुए थी संजा कुमार का हत्या हुआ जगरु सिंग का बेटा हुआ पते कूर नासी में घर हुआ हुआ हम लोग आप लोग इसके लिए रोड जाम कर रहे है का यहीं पांग दिन हो गया अभी तक फ्लिस का सांसं कुछ नहीं कियाँ अपराधियों का नाम तक बता चुक烇 है लेकिन कर हत्या होगा लाइडा कि मांग कर रह लिया है कि अपने के नाम है कि अपने के नाम है